सभी भाइयों को जय श्री राम। तो जैसा काफ़ी लोगों को डाउट होगा कि 11 परचेस करें फिर 12 परचेस करें BGMI के लिए, तो ये वीडियो आप लोगों के कंपैरिजन के लिए मैंने बना दिया है। दोनों में HDR टेस्टिंग करेंगे जो मैक्स ग्राफिक्स है। और यहाँ स्टार्टिंग में HDR EXTREME पे iPhone 12 की थोड़ी सी झलक देख ली, इतना लैग होता है कि मेरे को HDR EXTREME से स्मूथ EXTREME पे शिफ्ट करना पड़ता है। तो पूरा आप लोग को डिटेल में बताना है, तो वीडियो के एंड तक का बने रहिएगा। बाकी अभी यहाँ पर दोनों के जनरल इन्फो चेक करते हैं और बैटरी हेल्थ भी चेक करते हैं कितनी कितनी है। बाकी ये जो राइट साइड में रखा है जिसमें कवर लगा वो iPhone 12 है और जो लेफ्ट साइड में वो iPhone 11 है। तो iPhone 11 iOS 17.3 पे अपडेटेड है, iPhone 12 17.2 पे अपडेटेड है। iPhone 11 जो है वो one twenty eight G B variant है, उसमें फोर्टी सेवन जी बी अभी भी खाली है और iPhone 12 में यहाँ पर सिर्फ नाइन जी बी खाली और sixty four G B variant है। दोनों की बैटरी हेल्थ चेक करते हैं तो iPhone 11 में है एटी थ्री बैटरी हेल्थ और iPhone 12 में है एटी सिक्स बैटरी हेल्थ। दोनों में हम लोग max graphic HDR EXTREME पे टेस्टिंग करने वाले हैं, देखते हैं किस में ज़्यादा सही परफॉर्मेंस मिलती है। तो दोनों को साथ में BGMI स्टार्ट करते हैं, देखते हैं किस में कितनी देर में BGMI ओपन होता है। और गाइस जब तक BGMI ओपन हो रहा है तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आप लोग को कुछ डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन फ्री रहने तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा। और गाइस सब्सक्राइब ज़रूर से करिए, छः हज़ार सब्सक्राइबर के पास आ गया हूँ। बाकी गेम iPhone 12 में ज़्यादा पहले खुल जाता है ट्वेंटी सेवन सेकंड्स में, और वहीं पर iPhone 11 थर्टी सेकंड्स ले लेता है। और यहीं पर अगर कोई भी डिवाइस iOS 16.6 पे अपडेटेड रहता तो वही सेकंड जो सत्ताईस अट्ठाईस लिए हैं इसने, तो वहाँ पर पंद्रह सोलह सेकंड में ही BGMI ओपन हो जाता है। बाकी ग्राफिक सेटिंग्स पे चलते हैं तो स्मूथ EXTREME तो दोनों में है। बाकी हम लोग जो टेस्टिंग करेंगे वो HDR EXTREME रखेंगे और दोनों में रिकॉर्डिंग भी ऑन रखेंगे। आप लोग को ये भी बताने वाले हैं कि बैटरी कितनी ड्रॉप होती है HDR EXTREME testing पे। iPhone 11 में 83 बैटरी हेल्थ थी और iPhone 12 में जो थी 86 बैटरी हेल्थ थी। आप लोग को एक बार फिर से बताते हैं, तो पहले हम लोग iPhone 12 में शुरू करते हैं। आप लोग को नीचे हैंड कैम दिख जाएगा और ऊपर स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी दिखती रहेगी, पीछे iPhone 11 भी रखा हुआ। बाकी टेस्टिंग शुरू करते हैं। तो स्टार्टिंग में तो आप लोग को परफॉर्मेंस बिल्कुल ही डिसेंट, बिल्कुल ही सिक्सटी प्लस कॉन्स्टेंट वाली मिल जा रही थी, बट एंड आते आते आप लोग अभी खुद ही देखिए, स्टार्टिंग में भी आप लोग को थोड़ा दिखा दिया था, बाकी भी थोड़ा और एक्सप्लेन करेंगे आगे। प्रोसेसर की बात की तो iPhone 12 में आप लोग को ए फोर्टीन बायोनिक चिप देखने को मिलता है, जो कि आईपैड टेन जनरेशन में भी सेम रहता है। तो खैर परफॉर्मेंस अभी तो इसमें काफ़ी सही मिल जाती है। और बाकी स्मूथ EXTREME पे टेस्टिंग करेंगे तो आप उसका डिटेल्ड वीडियो मैंने डिफरेंटली बना दिया, वो चैनल पर भी पड़ा हुआ है, आप लोग को वो भी देख लीजिएगा। ये पहले वीडियो HDR EXTREME का लैग देख लीजिए आप लोग। खैर परफॉर्मेंस अभी तो डिसेंट मिल जा रही है, आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। iPhone 12 का आप लोग को एक ये बेनिफिट मिल जाता है iPhone 11 के ऊपर कि ये फाइव जी है, iPhone 11 आप लोग को फाइव जी सपोर्टेड नहीं रहता है। तो आप लोग को अगर फाइव जी स्मार्टफोन चाहिए, फाइव जी iPhone चाहिए तो iPhone 12 आप लोग के लिए बेस्ट रहने वाला है। बट ये है कि बैटरी हेल्थ उसकी ज़रूर से देखे रहें, इसकी बैटरी हेल्थ थोड़ी कम है और रिकॉर्डिंग भी ऑन है, इस वजह से HDR EXTREME पर लैग हो गया था। वरना अगर मान लीजिए रिकॉर्डिंग भी ऑफ हो, मतलब HDR EXTREME smooth EXTREME पे तो खैर आप लोग को लैग देखने को इतना नहीं मिलने वाला, वो बहुत ही अलग कंडीशन की आप लोग इसको ओवर हीट कर देंगे तभी आप लोग को लैग देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर अभी कवर भी लगा था और रिकॉर्डिंग भी ऑन थी, बैटरी हेल्थ भी कम है, इस वजह से ही मोस्टली लैग हुआ है यहाँ पर। बाकी अगर जायरो और रिएक्शन टाइम की बात की तो उसमें आप लोग को कोई भी डिले नहीं, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। अब यहाँ पर लैग शुरू, यहाँ पर मरे इसके बाद अब यहाँ से लैग शुरू बिल्कुल ही भयंकर वाला।
आप लोग खुद ही नोटिस करिए, मतलब इतना एफ ड्रॉप हो रहा है iPhone 12 में। अब इस वीडियो से आप लोग और इस लैग से खुद ही समझ लीजिए कि आप लोग जब भी कोई सेकंड हैंड iPhone ख़रीदें तो ज़रूर से देख लें, बैटरी हेल्थ आप लोग को अच्छी ही लेनी चाहिए और कंडीशन भी उसकी अच्छी हो डिवाइस की, वरना आप लोग को ऐसे ही लैग में खेलना पड़ेगा। तो बैटरी हेल्थ तो कंडीशन पर ज़रूर से ध्यान दें। आप देखिए स्मूथ एक्सट्रीम पे भी मैंने स्विच कर लिया है, बट यहाँ पर भी थोड़े बहुत एफ पी एस हैं। यहाँ तो खैर टी डी एम ख़त्म हो गया तो गेम मेरे को बंद करना पड़ गया, बाकी रिकॉर्डिंग ऑफ कर दी। अब iPhone 11 की मैं आप लोग को हैंड कैम नहीं दिखा रहा हूँ, सिर्फ स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा रहा हूँ। हैंड कैम रिकॉर्ड नहीं हो पाया तो खैर ये iPhone 11 का भी तो स्मूथ चल रहा है इसमें भी। बाकी इसमें देखते हैं आप लोग को लैग देखने को मिलता है फिर नहीं मिलता है। इसमें खैर कवर भी नहीं लगाया और 83 बैटरी हेल्थ है। परफॉर्मेंस के लिए इसमें आप लोग को ए थर्टीन बायोनिक चिप मिलती है, जो कि iPhone 12 से एक जनरेशन नीचे है। मतलब iPhone 12 में आप लोग को ए फोर्टीन बायोनिक चिप मिलती है, इसमें ए थर्टीन है। डिवाइस की जो मेन परफॉर्मेंस डाउन होती है वो तब होती है जब बैटरी हेल्थ सर्विस पे आ जाती है। अभी तो खैर इसमें 83 बैटरी हेल्थ है तो परफॉर्मेंस अभी भी अच्छी मिल जा रही है। HDR EXTREME पे अभी तो लैग नहीं मेरे को देखने को मिला। बाकी स्मूथ एक्सट्रीम पे तो बैक खैर बिल्कुल भी लैग देखने को नहीं मिलता है, वो बहुत ही रेयर कंडीशन, जैसे कि मैंने बताया कि ओवर हीटिंग इशू पे ही आप लोग को लैग देखने को मिलेगा। खैर यहाँ पर मेरा पिंग हाई हो गया था तो मैंने iPhone 11 की रिकॉर्डिंग तो ऑफ कर दी थी। बैटरी परसेंटेज ड्रॉप की बात की तो iPhone 12 में करीब छः मिनट टी डी एम चला था, उसमें HDR EXTREME पे बैटरी ड्रॉप हुई थी चार परसेंट, उसमें बैटरी हेल्थ एटी सिक्स परसेंट थी। और यहाँ पर नियर अबाउट दो तीन मिनट ही टी डी एम मैंने iPhone 11 में खेल पाया जब पिंग हाई हो गया था। तो इसमें तो खैर दो तीन मिनट में ही HDR EXTREME पे जो परसेंट ड्रॉप हुई वो फोर्टी थ्री से थर्टी एट हो गई, मतलब पाँच परसेंट ड्रॉप हो गई करीब दो तीन मिनट में ही। बाकी iPhone 11 और 12 के मैंने डिटेल कंपैरिजन स्मूथ एक्सट्रीम के डिफरेंटली प्रोवाइड कर दिए, नीचे डिस्क्रिप्शन आप लोग चेक कर लीजिएगा।